नमस्कार दोस्तों, अ वेरी गुड मॉर्निंग। बहुत बहुत स्वागत है आपका Aaj ki Taaza khabar में। हेडलाइंस तो आज मैं नहीं दे पाऊंगा आपको because unavailability of our video editor, but time stamps होंगे ये मैं जरूर इंश्योर करूंगा। तो श-, शुरू करते हैं हम ग्लोबल न्यूज़ के साथ, जहां पर सबसे पहले हम एज ऑलवेज बात करने वाले हैं यूएस मार्केट्स के बारे में। तो नैस्डैक जो इंडेक्स, प्राइमरी टेक इंडेक्स है यूएस का, तो वो कल गिरता हुआ दिखा, अ, आफ्टर थ्री वीक्स, जहां पर विनिंग गेन्स दिए हैं नैस्डैक ने। तो, अ, मेनली एक मेजर इशू इस पर, अ, नैस्डैक गिरने का यही था कि एनवीडिया जो एक की स्टॉक हो गया है अब नैस्डैक में, वो कल गिरा। तो चाइना ने एनवीडिया के अगेंस्ट एक, अ, इन्वेस्टिगेशन ओपन किया है over suspicions of violating anti monopoly laws. तो अपनी कॉम्पिटिटिव पावर को ज़्यादा यूज़ करने का जो एक लॉ है उससे रिलेटेड एक ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर में उन्होंने एक एक्विजिशन किया था of a company called, uh, Mellanox Technologies Limited. तो उसके रिगार्डिंग चाइना ने एक इन्वेस्टिगेशन ओपन किया है एंड इस वजह से जो रिसेंट बिहेवियर है एंड कंडीशंस जो, जो है सराउंडिंग दिस डील, अ, जो, अ, अप्रूव की गई थी by Beijing under the conditions की एनवीडिया जो है वो चाइनीज फर्म्स के अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगी, उसका वायोलेशन हुआ है ऐसा चाइना का कहना है। करंटली जियोपॉलिटिकल टेंशंस यूएस और चाइना के बीच में भी थोड़े बहुत ज़्यादा ही है जब से ट्रम्प, अ, हैज गॉट रीइलेक्टेड। तो एग्जैक्टली रीजन यही है या is it because of some geopolitical issues, वो क्लियर नहीं है। अ, Nvidia obviously artificial intelligence chip market में एक बहुत बड़ा डोमिनेंट, अ, नाम है एंड, अ, इसी के चलते कल, अ, जब मार्केट्स ओपन हुए थे तब दो तीन परसेंट से एनवीडिया का के स्टॉक्स जो है वो नीचे गिरे थे। यूएस ने, अ, रिसेंटली इम्पोज किए थे restrictions on Nvidia barring the sale of advance semiconductor chips to Chinese companies. तो यूएस ने चाइनीज, अ, यूएस ने, अ, चाइना को एक्सपोर्ट्स जो थे वो बैन कर दिए थे। तो इससे चाइना की एआई डेवलपमेंट में थोड़े से प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, जिस वजह से अगेन बीजिंग जो चाइनीज गवर्नमेंट थी that was not very happy with that. अगली न्यूज़ है रिगार्डिंग दी Oil Prices. तो फिलहाल जियोपॉलिटिकल सिनेरियो अगर हम देखें तो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में बहुत सारी चीज़ें हो रही है। अ, रशिया यूक्रेन का वॉर तो चलते ही जा रहा है। अ, साउथ कोरिया में आपने पिछले हफ्ते में सुना होगा कि कैसी अलग प्रॉब्लम्स चालू हो रही है, वहाँ पर मार्शल लॉ डिक्लेयर किया था। Then, अ, उनके जो, अ, प्राइम मिनिस्टर है वो आके बाद में बोले कि उनसे एक गलती हो गई एंड स्टफ लाइक that. अब सीरिया में प्रॉब्लम शुरू हो गए हैं। सो जियो, जियोपॉलिटिकली अगर हम बात करें तो वर्ल्ड मार्केट्स में करंटली बहुत सारी चीज़ें हो रही है, तो इससे इम्पैक्ट होता है हमेशा Oil Prices को। Oil Prices कल अगेन बढ़ गए। इसके दो रीजंस थे। पहला तो था कि चाइना ने एक पॉलिसी शिफ्ट किया है एंड अगेन सीरिया रिलेटेड चीज़ों की भी बात हम आगे करेंगे। तो ब्रेंट क्रूड जो कि ऑयल का इंडेक्स है, that was up by more than one percent yesterday and अब सेवेंटी टू डॉलर्स पर बैरल का ब्रेंट क्रूड का प्राइस करंटली हो चुका है। चाइना की मॉनेटरी पॉलिसी शिफ्ट के बारे में के बारे में पहले बात करते हैं। तो चाइना चाइना में चीज़ें बहुत चेंज हो रही है। चाइना में प्रॉब्लम्स अलग अलग किस्म की है जो बाकी वर्ल्ड नहीं देख रही है। तो कल जो उन्होंने मॉनेटरी पॉलिसी डिसीजन लिया उसमें एक वो मेजर शिफ्ट लाने वाले लूज मॉनेटरी पॉलिसी कर रहे हैं। इसका मतलब ज़्यादा लिक्विडिटी वो मार्केट में डालना चाहते हैं ताकि ऑब्वियसली कंजम्पशन बढ़ सके। तो ये डिसीजन अगर ये डिसीजन को अगर हम एनालाइज करने जाए तो इकोनॉमिक बूस्ट अगर आती है चाइना के इकोनॉमी में तो वो ऑयल मार्केट्स के लिए अच्छी खबर है, बिकॉज ज़्यादा अगर इकोनॉमी एक्टिविटी होने लगी तो ऑयल के प्राइसेस को एक सपोर्ट मिलता है, बिकॉज डिमांड बढ़ने से ऑयल के प्राइसेस में इंक्रीज आ सकता है। तो ये एक Oil Prices के पॉइंट ऑफ व्यू से एक सपोर्टिव मार्केट सेंटिमेंट माना जा रहा है। चाइना में इकोनॉमिक स्लो डाउन के बारे में तो आप आई एम श्योर वाकिफ होंगे कि चाइना में जो मेनली उनका कोलैप्स हुआ है इन द प्रॉपर्टी मार्केट, उससे कंज्यूमर कॉन्फिडेंस बहुत हैम्पर हुआ है एंड कंज्यूमर स्पेंडिंग ज़्यादा बढ़ नहीं पा रहा है। तो इसी के चलते ओपेक, ओपेक जो oil producing and exporting countries का एक कार्टेल है जो डिसाइड करता है कि कितना ऑयल हमें वर्ल्ड मार्केट्स में देना है, उन्होंने रिसेंटली ही प्लान किया था कि वो आउटपुट कट करेंगे ताकि ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिर ना पाए। तो इसी के साथ साथ एक और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी ये आ गई कि मिडिल ईस्ट में अब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी दिख रही है, सीरिया में ये सारा रीजन ऐसा है जो ऑयल के प्रोडक्शन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मिडिल ईस्ट जो रीजन है। तो इससे और टेंशन्स बढ़ गए हैं कि सप्लाई के प्रॉब्लम शायद आगे आ सकते हैं। तो सप्लाई अगर कम होता है और डिमांड बढ़ती है because of China's loose monetary policy, then both these things are good for increase of the oil prices. तो यही रीजन रहा कि कल यूएस, कल जो ब्रेंट क्रूड के जो प्राइसेस थे वो कल बढ़ते हुए दिखे। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस हफ्ते में एक्सपेक्टेड है वो है कि यूएस का इकोनॉमिक डेटा एक्सपेक्टेड है, जहां पर क्लियर होगा कि आगे फेडरल रिजर्व जो है वो क्या स्टांस लेता है रिगार्डिंग द इंटरेस्ट रेट्स। तो वो एक इंपॉर्टेंट इवेंट होगा देखने लायक जो इस हफ्ते में हमें एक्सपेक्टेड है। अगली न्यूज़ है रिगार्डिंग चाइना अगेन। चाइना का जो कंज्यूमर Inflation है that has hit a five month low in the month of November and new risks अब दिखने लगी हैं। तो बाकी सारी दुनिया में जहां पर Inflation कम होना एक अच्छी खबर होगी, चाइना में वैसी चीज़ नहीं है। चाइना में ऐसी सिचुएशन है कि थोड़ा थोड़ा बहुत Inflation उनको एक्चुअली अच्छा लगेगा इस पॉइंट ऑफ टाइम पर। द रीज़न इज कि उनकी इकोनॉमी में प्रॉब्लम ये है कि डिमांड नहीं आ पा रही है। हमने जस्ट डिस्कस किया कि कैसे कंज्यूमर स्पेंडिंग अफेक्ट हुआ है। तो जो CPI नंबर्स आए हैं चाइना के इकोनॉमी के, तो उसमें जो Inflation है that is only 0.2% on a year on year basis, जो अक्टूबर से भी कम है जहां पर ये 0.3% था। तो मेनली जो ड्रॉप हुआ है CPI में वो वेदर रिलेटेड चीज़ों से two point seven, decline, two point seven percent का डिक्लाइन है in the food prices. Core inflation 0.3% रहा है। जो प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स है in the factory sector वो 2.5% से गिर गया है। तो यहाँ पर सिचुएशन लाइक I said ऐसी है जहाँ पर थोड़ा बहुत Inflation चलेगा उनकी इकोनॉमी को राइट नाउ, बट, uh, वो भी नहीं मिल रहा है। करंटली इकोनॉमिस्ट्स ने ये नोट किया है कि स्टिमुलस मेजर्स की वजह से थोड़ा बहुत इंपैक्ट आया है एंड, uh, ओवर कैपेसिटी एक्सपेक्टेड है, तो इससे Inflation लो ही रहेगा आने वाले सालों में। पर they are coming up with ways जिससे, uh, थोड़ा बहुत एटलीस्ट बूस्ट मिल सके कंज्यूमर स्पेंडिंग को। Uh, ये एक्सपांशनरी मॉनेटरी पॉलिसी लाने का भी जो, uh, जो मेन डिसीजन है that is also involve to bring more consumer spending. अगली न्यूज़, अब हम बढ़ते हैं इंडियन इकोनॉमी की न्यूज़ की ओर, जहां पर सबसे बड़ी एंड सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ कल जो आई थी that is regarding the appointment of new RBI Governor. तो Sanjay Malhotra ji has been appointed as the new RBI Governor and he will be replacing Mister Shaktikanta Das. अ, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने ये अपॉइंटमेंट की है as the new governor and, uh, Sanjay Malhotra ji जो है वो currently he serves as the secretary in the department of revenue with the government of India and वो कल से ऑफिस जो है वो अज्यूम करेंगे, that is eleventh of December. And ये three year ten, uh, three year का जो टर्म है, जो एक जनरल टर्म होता है किसी भी RBI Governor का, तो, uh, this he will be assuming the office for a three year term. Uh, Sanjay Malhotra जो है वो एक आईएएस ऑफिसर है from the 1990 batch of, uh, Rajasthan cadre and उनकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी डिग्री है from IIT Kanpur, uh, with a masters in public policy from Princeton University. Uh, इनके अगर हम पास्ट करियर के रोल्स के बारे में बात करें तो उसमें he was the chairman and managing director of REC Limited, Rural Electrification Corporation. Uh, he was also secretary in the Department of Financial Services, revenue secretary in the Ministry of Finance, and, uh, he also took additional charge as secretary of Ministry of Corporate Affairs in 2023. तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है एंड गवर्नमेंट के वेरियस डिपार्टमेंट्स में उनका काम करने का भी एक्सपीरियंस है। Uh, तो फाइनली जो स्पेकुलेशन थी कि आगे शक्तिकांत दास जी की अपॉइंटमेंट होगी, uh, will there be another renewal, तो all that speculation has finally come to an end. Shaktikanta Das ji had a very memorable tenure, uh, as the RBI Governor. उनको 3 ईयर का एक्सटेंशन मिला था 2021 में ऑलरेडी, तो एक एक्सटेंडेड टर्म ही थी उनकी जो करंटली एंड हो रही है। And during his 6 years of tenure Das ji को काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करने पड़े, सच एज कोविड नाइन्टीन, जहाँ पर एक टेस्ट थी ऑफ द आरबीआई, जहाँ पर उनको ये देखना था कि किस तरह से डिमांड को बैलेंस करे, Inflation को चेक में रखे एंड अगेन इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में भी सोचना था। तो एक बहुत ही, अ, नाजुक से पीरियड के through Shaktikanta Das ji has got RBI through and, uh, uh, in my opinion it's quite a memorable tenure जो उन्होंने, uh, for, for the tenure that he was the RBI Governor. तो लास्ट एमपीसी मीट में आरबीआई जो, uh, इवेंचुअली अब शक्तिकांत दास जी की लास्ट, uh, मॉनेटरी पॉलिसी मीट थी, उसमें आरबीआई ने स्टांस वही रखा था कि रेपो रेट 6.5% का रखा था उन्होंने एंड, uh, तब दास जी ने एम्फेसाइज किया था कि आरबीआई की कमिटमेंट अभी भी वही है कि Inflation को कंट्रोल में लाएं and that was what the framework was proposed by him.
अगली न्यूज है regarding some MoUs that were signed in the Rising Rajasthan Investment Summit 2024। तो ऑलमोस्ट 30 लाख करोड़ के एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए गए विद द Rajasthan Govt. तो वेरियस बिजनेसेस ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है विद द गवर्नमेंट। अब memorandum of understanding is not actually a proper commitment, but it's just a, uh, it's just a, एक, एक तरह से कह सकते हैं कि एक विलिंगनेस है of these companies to commit that much capex जो वो करना चाहते हैं इन अ पर्टिकुलर स्टेट। तो वाइल हमें ये as, uh, from news point of view इनका ध्यान रखना चाहिए, but we, we should take that with a pinch of salt कि ऐसा नहीं है कि जो भी इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर कंपनी करेंगी वो उनका ऑब्लिगेशन रहेगा। तो हमें ये बात हमेशा समझनी है। अदानी ग्रुप ने अनाउंस किया plans to invest 7.5 lakh crore in Rajasthan, uh, with half the investment जो है वो अगले 5 साल में ही होगी। Uh, I am sure that must be more towards their green energy perspective. Uh, जो इन्वेस्टमेंट है that will focus on the world's largest integrated energy system, uh, energy ecosystem, which includes 100 gigawatts of renewable energy. Uh, इसके अलावा आदित्य बिरला ग्रुप ने कमिट किए हैं to invest 50,000 crore in Rajasthan across multiple sectors, जिसमें 6,000 करोड़ जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी में होगा in the next 1 to 2 years. Vedanta group के चेयरमैन अनिल अग्रवाल जी ने भी, uh, अनाउंस किए plans to invest 1 lakh crore. Tata Power has also unveiled plans of 1.2 lakh crores of investment in Rajasthan, mainly again in the renewable energy space. And Mahindra Group has also pledged 11,000, uh, crores to, uh, expand its solar capacity in, in the state of Rajasthan. तो एक तरह से, एक तरीके से सारी जो थीम है वो सोलर एंड रिन्यूएबल एनर्जी पर ही बेस्ड है, जो भी केपेक्स कंपनीज राजस्थान में करना चाहती है। अब स्टॉक वाइज न्यूज की ओर बढ़ते हैं, जहां पर सबसे पहले हम बात करेंगे CDMO Sector की, यानी फार्मा का एक इंपॉर्टेंट, अ, सेगमेंट है। तो CDMO के सारे शेयर्स जो है वो अंडर प्रेशर रहे। Neuland Labs, Laurus Labs, Syngene, ये सारे शेयर्स में कल काफ़ी ज़्यादा गिरावट हमें, अ, देखने मिली। तो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग का काम करते हैं बेसिकली ये कंपनीज फॉर फार्मा कंपनीज, जहाँ पर ये, अ, एक kind of outsource research conduct करते हैं for other companies which are mainly in the US. तो ये सारे शेयर्स जो थे वो मोर देन 10% गिरे। अ, बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग किया है, ऐसा नजर आ रहा है। रीजन इज कि जो एक बायोसिक्योर एक्ट है जो यूएस के पार्लियामेंट में पास होनी एक्सपेक्टेड है, वो अब पॉसिबिलिटी लग रही है कि वो पास नहीं होंगी in the, in this session of, uh, the US, uh, US Senate जो 20 दिसंबर को एंड हो रहा है। तो इसी वजह से Neuland Labs which fell by almost 12%, Syngene International भी 6% से गिरा, Laurus Labs fell by 6%, Divi's Labs भी नीचे रहा, पिरामल फार्मा भी नीचे रहा। तो इससे क्या फर्क पड़ रहा है? तो जो रिपोर्ट है वो ये इंडिकेट कर रही है कि 5 चाइनीज लिंक्ड बायोटेक्नोलॉजी फर्म्स जो है, अ, उनको अंडर दिस बायोसिक्योर एक्ट, अ, अगर ये पास होता तो that would have restricted them from securing the federal research projects. तो फेडरल रिसर्च के जो प्रोजेक्ट्स थे वो रिस्ट्रिक्शन इस बायोसिक्योर एक्ट में है पर वो पास नहीं हो सकती टिल ट्वेंटी दिसंबर, ऐसी लाइकलीनेस अब दिख रही है। तो इस वजह से दैट अगर वो पास होती तो ऑब्वियसली ये सारे CDMO कंपनीज के लिए एक अच्छी खबर होती, बट अब वो इस सेशन में नहीं होगा। That is not good news for these Indian CDMO companies. तो, अ, ये डिक्लाइन के बाद भी अगर हम पिछला एक साल देखें तो ये सारे कंपनीज ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं। अ, सिंजिन की मैनेजमेंट की अगर बात करें तो उन्होंने ये कहा था कि वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यूएस के जो फंडिंग कंडीशंस है वो आने वाले क्वार्टर्स में थोड़े बहुत इंप्रूव होंगे, थोड़ी बहुत डिमांड और बढ़ेगी। And, uh, Indian pharmaceutical companies overall mainly जो CDMO Sector में है उनको कॉस्ट ईजिंग का एक बहुत बड़ा बेनिफिट करंटली एक्सपेक्टेड है। Uh, इंप्रूव्ड प्रोडक्ट मिक्स की वजह से भी एक, uh, अच्छी, uh, uh, अच्छे टाइम्स एक्सपेक्टेड है। एंड जो सेक्टर है वो as a whole currently margin expansion देख रहा है because of price erosion and increasing contribution from the newer product launches. अगली न्यूज़ है रिगार्डिंग CE Info Systems. तो पिछले हफ्ते से बहुत सारी न्यूज़ आ रही है रिगार्डिंग दिस कंपनी। कंपनी ने पहले पिछले हफ्ते में बताया था कि वो एक नई कंपनी, अ, स्टार्ट कर रहे हैं जहां पर टेन परसेंट स्टेक मैप माई इंडिया का होगा। करंट जो उनके सीईओ है वो मैप माई इंडिया से रिजाइन करके उस कंपनी के सीईओ बनेंगे। ये सारी चीज़ें हुई। Investors were not very happy with it obviously, क्योंकि Map My India was going to fund, uh, a lot of, uh, the money that is required for this new, new company. तो ऑब्वियसली इन्वेस्टर्स उससे खुश नहीं थे। कॉर्पोरेट गवर्नेंस के मेजर प्रॉब्लम्स वहां पर दिख रहे थे। तो कल कंपनी ने बताया कि we are back tracking on that, we are cancelling all those things, and उन्होंने ये जो डिसीजन है वो रिवर्स कर दिया है to invest in this new company. तो कंपनी तो फॉर्म होगी पर उसमें मैप माई इंडिया कोई भी पैसे जो है वो इन्वेस्ट नहीं करेगी। जो मैपल्स ब्रांड है वो भी मैप माई इंडिया के साथ ही रहेगा, जो पहले ये प्रपोज किया गया था कि Mappls will go to the new company. तो बोर्ड ने अनाउंस किया है कि कोई भी फॉर्म में Map My India will not make an investment, whether it is in the form of equity और whether it is in form of debt. तो, अ, अब ऐसी चीजें एक्चुअली कॉर्पोरेट गवर्नेंस पर और भी क्वेश्चंस डालती है। ऑल्दो मार्केट्स ने इस चीज को कल बहुत पॉजिटिवली लिया, दस shares were up by more than eighteen percent. I hope the market knows कि स्टिल जो फाइलिंग की है कंपनी ने उसके हिसाब से रोहन वर्मा जो फॉर्मर सीईओ है अब मैप माई इंडिया के, he is still going to go to the new company. तो basically in spite of the recovery जो कल मैप माई इंडिया के स्टॉक्स में देखी, रियलिटी is कि मैप माई इंडिया के CEO has resigned and it has hardly had any impact on the stock price. अगर हम ओवर द लास्ट वन वीक देखें तो that has been the case. So, uh, it still remains कि as per whatever company has announced so far, Rohan Verma is not going to be the CEO of Map My India, which is a major loss for Map My India shareholders from that point of view, because obviously वो founders, promoters के group में आते हैं and he will no longer be the chief executive officer of Map My India. तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई है। अगेन, uh, although इस, इसको एक तरह से देख सकते हैं कि company is listening to shareholders, लेकिन कंपनी का खुद का पॉलिसी मेकिंग, कॉर्पोरेट गवर्नेंस पर ये और भी सवाल यहाँ पर खड़ा करता है।
अगली न्यूज़ है regarding Flipkart. Flipkart is going to plan an IPO within 12 to 15 months. It is also preparing to shift its base to India. तो इंडिया की लार्जेस्ट ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म मानी जाती है, वैल्यूड एट 36 बिलियन डॉलर्स। ऑल्दो जब IPO होगा तब ये वैल्यूएशन इतना होगा नहीं होगा ये हमें देखना होगा, क्योंकि बहुत सारे कंपनीज जो हाल ही में IPOs के साथ आ रहे हैं उनके प्रीवियस राउंड्स ऑफ IPOs में वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा बेटर हुआ करते थे, बट उनको भी थोड़ा बहुत मार्केट का अंदाज अब है कि maybe they will not get that type of valuations now. तो जो लास्ट फंडिंग राउंड था उसके हिसाब से तो 36 बिलियन डॉलर्स का वैल्यूएशन है Flipkart का, बट जब ये IPO लेकर आएंगे तब हमें बेटर, अ, डिटेल्स पता चलेंगी। तो Flipkart की move is after successful IPOs of companies like Zomato, Nykaa, Swiggy, जिससे एक इन्वेस्टर एंथुजियाज्म बहुत बढ़ गया है about Flipkart as well. Company ने कुछ इंटरनल अप्रूवल्स करंटली लिए हैं to shift its domicile from Singapore to India. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको इंडिया में IPO करना है तो आपकी डोमिसाइल यानी प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस जो है वो इंडिया में होनी चाहिए। Flipkart ने अराउंड वन बिलियन डॉलर्स रेज किए थे in 2024, including three fifty million dollars from Google. And, uh, recently company was in the news because उन्होंने अपनी, uh, क्विक कॉमर्स की डिलीवरी सर्विस स्टार्ट की थी कॉल्ड मिनट्स, Flipkart मिनट्स। तो again competing with the likes of Blinkit, Zepto and Swiggy Instamart. Uh, तो Flipkart की जो शिफ्ट है that aligns with its long term strategy. Similar moves इससे पहले फोनपे और जेप्टो ने भी किए हैं to shift its domicile to India. Uh, Flipkart के ओनरशिप की बात करें तो 81% of the company is owned by Walmart. तो Walmart is quite confident of Flipkart's growth. उन्होंने टू बिलियन डॉलर्स भी इन्वेस्ट किए हैं in the company since acquiring the company in 2018। And आगे हमें देखना होगा कि जब Flipkart comes up with its documents तो किस तरह का वैल्यूएशन, क्या-क्या, अ, क्या-क्या उनके रेवेन्यू स्ट्रीम्स है, ये सारी चीज़ों पर और भी बेटर क्लैरिटी तब हमें मिलेगी। <coughs> सॉरी। अगली न्यूज़ है regarding Torrent Power. Torrent Power has raised 3500 crores in its first ever QIP यानी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट। तो काफ़ी अच्छी डिमांड मिली Torrent Power के QIP को। ये सेक्टर ऐसा है जहां पर करंटली ऑप्टिमिज्म काफ़ी ज़्यादा है, रिन्यूएबल स्पेस में तो खासकर बहुत ज़्यादा है। तो 4 times of the issue size company को डिमांड मिली थी एंड, uh, ये one of the largest fund raises है by a private utility player in India in this financial year. जो इन्वेस्टर्स रहे in their QIP that includes notable investors like SBI Mutual Fund, Capital Group, SBI Pension, Kotak Mutual Fund, Nippon Mutual Fund. तो काफ़ी बड़े नाम है जो, uh, among the investors in the QIP of the company. इससे जो फंड्स है उससे कंपनी अपनी बैलेंस शीट जो है वो स्ट्रेंथन करना चाहती है एंड जो उनके एग्रेसिव ग्रोथ प्लान्स है उनको मटेरियलाइज करने में, अ, ये फंड्स काफ़ी हेल्प करेंगे, ऐसा कंपनी ने, अ, फंड रेज के टाइम पर बताया था।
अगली न्यूज़ है रिगार्डिंग Metropolis Healthcare, जो एक डायग्नोस्टिक कंपनी है। इन्होंने एक्वायर की है 100% stake in a company called Core Diagnostics and इसके लिए they are going to pay 247 crore rupees. तो ये जो एक्विजिशन है that will enhance Metropolis capabilities in advance cancer testing and इससे उनका नॉर्थ और ईस्टर्न इंडिया में थोड़ा सा प्रेजेंस जो है वो और बढ़ाने की कोशिश वो करने वाले हैं। तो ये जो 100% एक्विजिशन है that is going to be through a combination of cash and equity. 55% जो है उसके लिए कैश देने वाली है कंपनी एंड बाकी is going to be through a share swap. ये जो कंपनी है Core Diagnostics, इन्होंने 110 करोड़ का रेवेन्यू किया था for F Y twenty four and इसके लिए जो भी शेयर होल्डर अप्रूवल है वो अब मेट्रोपोलिस आगे जाके uh, लेने वाली है from from its share holders. Core Diagnostics का अराउंड 22% का सी ए जी आर है रेवेन्यू ग्रोथ का in the past three years, तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पर नजर आ रही है। करंटली uh, एक ट्रेंड हम देख सकते हैं कि जो भी बड़े डायग्नोस्टिक फर्म्स है they are using this strategy, जहाँ पर वो कोई लोकल बड़ी चेन जो होती है उसको अक्वायर करने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर लाल पैथलैब्स ने सबर्बन डायग्नोस्टिक्स को अक्वायर किया था दो तीन साल पहले। थायरोकेयर ने रिसेंटली दो लोकल जो डायग्नोस्टिक फर्म्स है उनको अक्वायर किया है। तो मेजर जो डायग्नोस्टिक फर्म्स है वो ऐसी स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं जहां पर वो अंडर पेनिट्रेटेड मार्केट में इंस्टेड ऑफ ऑर्गेनिक वे, यानी खुद ब्रांचेस लगा के खुद फ्रेंचाइजेस दे के एक्सपांड करने की बजाय वो ये स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं जहां पर वो लोकली जो अच्छा प्लेयर होगा उसको अक्वायर करेंगे। पीएच डायग्नोस्टिक को भी विजय डायग्नोस्टिक सेंटर ने रिसेंटली रिसेंटली जो है वो अक्वायर किया था, जो काफ़ी बड़ा प्लेयर है इन पुणे मार्केट्स। तो uh, ऐसे ऐसी स्ट्रेटेजी हम करंटली देख रहे हैं, जो भी जिनके भी बैलेंस शीट पर काफ़ी अच्छा कैश है, ऐसे डायग्नोस्टिक कंपनीज ये एक स्ट्रेटेजी अपना रहे हैं to make some acquisitions. That concludes the news for today. अब हम बिलीव it और not section की भी बात कर लेते हैं। तो जेन स्ट्रीट, ये नाम आपने सुना होगा, I am sure आप इस नाम से वाकिफ है। पिछले साल पता चला था कि जेन स्ट्रीट नाम की एक ट्रेडिंग कंपनी है, यूएस बेस्ड ट्रेडिंग कंपनी, जो इंडिया में डेरिवेटिव्स के थ्रू बहुत ज्यादा पैसे कमा रही है। In fact they earn more than one billion dollars in India in profits through trading. तो ट्रेडिंग कैसे करते हैं? इनके पास एल्गोरिदम्स होते हैं, इनके पास वेल डिफाइंड ट्रेडिंग एल्गोरिदम्स होते हैं जो वो एम्प्लॉय करते हैं and through that they are earning profits. तो recently the company was in news because ये जो कंपनी है Jane Street, that is offering 4.3 crore jobs, 4.3 crore rupees का job offer to IIT students ये कंपनी ऑफर कर रही है, जिससे ऑप्शन ट्रेडिंग की जो ऑप्शन ट्रेडिंग पर जो एक साया है पिछले कुछ टाइम से हम देख रहे हैं, उस पर एक, एक और बहुत इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट हमें इससे पता चल रहा है। Because अगर वो एक, एक पर्सन को साल के 4.3 करोड़ रुपीस दे रहे हैं to help them design an algorithm जिससे वो और प्रॉफिट्स करेंगे, that just shows कि कितनी इमेंस प्रॉफिटेबिलिटी है इस मार्केट में for for major trading institutions जो ऐसे मशीन लर्निंग एंड ल्यूक्रेटिव ट्रेडिंग, ट्रेडिंग स्ट्रेटेजीज लगाकर एल्गोरिदम्स के थ्रू पैसे कमा सकते हैं। And who are they earning this money from? They are earning from a lot of retail traders जो, uh, बेसिकली हाफ बेक्ड रिसर्च के साथ या फिर, uh, किसी जॉब को कंटिन्यू करते करते ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो basically it's a zero sum game, right? जो वन बिलियन डॉलर्स का प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है, जेन स्ट्रीट ने कमाया है, वो किसी के एक्सपेंस पर है, that is at the expense of retail traders, right? तो ये हमें just gives you an idea कि किस तरह का money is going to be poured in. This, this is the amount of money that they, that, that they are ready to pay a single engineer. 4.3 crores is the package that they are offering to IIT students who can design such strategies from them, uh, for them that can help them get assured profits. And, uh, जो level of sophistication and strategies यहाँ पर, uh, Jane Street जैसी कंपनी लगा सकती है, तो इससे odds जो है या फिर जो चांसेस है of making a profit for a retail trader वो कितने heavily stacked है अगेंस्ट देम, इसका अंदाज हमें यहाँ पर पता चलता है, because obviously not everybody has access to such advanced tools and research, uh, जो, uh, जेन स्ट्रीट जैसी कंपनी केपेबल है। Of course, that is clear from the amount of money that they are ready to pay for engineers who are ready to design such things for them. So, जो disparity है outcomes में वो काफ़ी stark है। Recently, Jane Street ने बताया था जब उन्होंने यूएस में ये डिस्क्लोज किया था कि उनकी जो प्रोप्राइटरी uh, ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है फॉर ऑप्शंस, वो जब उन्होंने इंडिया में एम्प्लॉय की तो अब they earned over one billion dollars in the last year. So I thought कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो, uh, not just amount के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ी है, 4.3 करोड़ का starting package for an engineer, but it is also important to understand कि जब एक रिटेल ट्रेडर, uh, आप अपने स्ट्रेटेजीज लगा के मार्केट में, uh, इन्वेस्ट कर रहे हो, पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो from the trading point of view, so who are you actually competing against? इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, uh, आई ओपनर ये न्यूज़, uh, थी, and that's why I thought that I should share it with you all in, uh, in today's video. तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इंसाइटफुल लगा होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए एंड शेयर भी करें विद मैक्सिमम पीपल। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, अगर आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे हम अगले वीडियो में। Thank you so much.